रस के अवयव में सबसे मुख्य भाग आता है स्थायी भाव, जो पहला अंग माना जाता है। स्थायी भाव सहृदय मनुष्य के हृदय में जो भाव स्थायी स्थिर रूप से विद्यमान रहते हैं उन्हें स्थायी भाव कहते हैं। अर्थात जिसके मन में रस उत्पन्न होता है या हर व्यक्ति के मन में स्थायी भाव रहते हैं जो एक कोने में दबे पड़े रहते हैं, लेकिन जैसे ही स्थिति मिलती है वैसे ही वे जागरूक हो जाते हैं, जागृत हो जाते हैं और रस का रूप ले लेते हैं। अर्थात जो भाव हमारे मन में स्थायी रूप से रहते हैं उन्हें स्थायी भाव कहते हैं। स्थायी भाव रस सिद्धांत में इसे प्रधान भाव भी कहा जाता है। रस निरूपण में स्थायी भाव एक शास्त्रीय श्रेणी है जो रस की अवस्था तक पहुंचता है। कहने का आशय यह है कि अनुभाव और संचारी भाव किसी न किसी भाव को पुष्ट करते हैं, जागरूक करते हैं, जो रस दशा को प्राप्त करता है, अर्थात रस में उसकी परिणति होती है, रस में वह बदलता है। अनुभाव और संचारी भाव स्वयं रस दशा तक नहीं पहुंच सकते। रति, शोक, उत्साह आदि भाव ही प्रधान या मुख्य होते हैं और रस की अवस्था को प्राप्त करते हैं। स्थायी भावों की संख्या कुछ विद्वान नौ बताते हैं और कुछ ग्यारह बताते हैं और इसी आधार पर रस बनते हैं। जैसे रति, हास, शोक, क्रोध, उत्साह, भय, जुगुप्सा, विस्मय और निर्वेद। और कुछ विद्वान वात्सल्य और भक्ति रस को अलग मानते हैं, जिसमें वत्सल वात्सल्य रस का स्थायी भाव और भक्ति का ईश्वर विषयक प्रेम अर्थात भगवान से संबंधित प्रेम उसमें माने जाते हैं। तो अब हम सभी रसों के स्थायी भाव देखते हैं। देखिए, जैसे पहला रस है श्रृंगार रस। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है रति या प्रेम, अर्थात जहाँ नायक और नायिका का प्रेम या उन उनके प्रेम का वर्णन होता है। दूसरा रस है हास्य रस, जिसका स्थायी भाव है हास या हंसी। तीसरा रस है करुण, जिसका स्थायी भाव है शोक या दुख। इसके बाद है रौद्र रस, जिसमें क्रोध स्थायी भाव है। वीर रस, वीर रस का स्थायी भाव है उत्साह। फिर है भयानक रस, भयानक रस का स्थायी भाव है भय। विभत्स रस, जिसका स्थायी भाव है घृणा या जुगुप्सा।
अद्भुत रस, जिसका स्थायी भाव है विस्मय या आश्चर्य। शांत रस, जिसका स्थायी भाव है निर्वेद या वैराग्य। वात्सल्य रस, जिसका स्थायी भाव है वत्सल। और भक्ति रस, जिसका स्थायी भाव है ईश्वर विषयक प्रेम, अर्थात भगवान से संबंधित प्रेम। स्थायी भाव में प्रेम का भाव बहुत व्यापक है। इसके तीन अलग अलग प्रकार के विभाव हो सकते हैं। जैसे पहला श्रृंगार रस में स्त्री पुरुष या प्रेमी प्रेमिका के बीच प्रेम। दूसरा है वात्सल्य रस, जिसमें संतान के प्रति प्रेम, अर्थात माता पिता का अपने बच्चे के प्रति या किसी का भी बच्चे के प्रति प्रेम। और तीसरा है भक्ति रस, ईश्वर से संबंधित प्रेम।